नमस्कार दोस्तों, डेट आज की देखो 28 जून 2024 है और स्वागत है आपका एटोरियल डिस्कशन में। आज के डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले कोट देख लीजिए। जोस लेनियन का कोट है, If there was one life skill everyone on the planet needs, it was the ability to think with critical objectivity. इस कोट को ना हम ब्रेक करके समझते हैं। थिंकिंग विद क्रिटिकल ऑब्जेक्टिविटी। सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, क्रिटिकल थिंकिंग क्या होता है? क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब क्या होता है? क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब देखो ये होता है फैक्ट्स को ना डीपली एनालाइज करना, हर इंफॉर्मेशन जो भी आपके सामने आ रही है ना उसको क्वेश्चन करना, लॉजिकल रीजनिंग का यूज करना, क्या इंफॉर्मेशन सही या गलत है। समझ गए? जैसे एग्जांपल मैं आपको देता हूं, अगर कोई व्हाट्सएप मैसेज आपके पास में आता है कि नींबू पानी से कोविड को ठीक किया जा सकता है, तो जो क्रिटिकल थिंकर है ना वो पूछेगा ये इंफॉर्मेशन कहां से आई है, क्या कोई साइंटिफिक स्टडी है इसके पीछे, डब्ल्यू एच ओ या फिर भारत की हेल्थ मिनिस्ट्री का क्या कहना है इस इंफॉर्मेशन के ऊपर। ये काम किसका है? ये क्रिटिकल थिंकर का काम है। मतलब समझ गए, क्रिटिकल थिंकर कभी भी ना आंख बंद करके भरोसा नहीं करता है जो उसे बोला जाता है। अब बात करते हैं ऑब्जेक्टिविटी क्या होती है, क्योंकि कोट में दिया हुआ है ना ability to think with critical objectivity. देखो ऑब्जेक्टिविटी का मतलब यह होता है बिना पर्सनल बायस के सोचना, इमोशंस को साइड में रखकर फैक्ट्स पे फोकस करना और हर एक पर्सपेक्टिव को इक्वल इंपॉर्टेंस देना, यह मतलब होता है ऑब्जेक्टिविटी का। जैसे बिल्कुल सिंपल एग्जांपल है, अब भारत पाकिस्तान का मैच है, जो अंपायर हैं दोनों में से किसी एक देश के हैं, लेकिन देखो वो अंपायरिंग के फैसले देंगे बिना किसी बायस के, फैक्ट्स के आधार पे, जो हुआ है उसी के आधार पे। तो ये ऑब्जेक्टिविटी मैंने आपको बताया। क्रिटिकल ऑब्जेक्टिविटी के रियल लाइफ एग्जांपल्स मैं आपको दूं, जैसे देखो न्यूज चैनल्स देखते वक्त ये देखना क्या ये न्यूज बायस्ड है, क्या इस न्यूज में फैक्ट सही है या गलत है। कोई भी प्रोडक्ट हम परचेज कर रहे हैं तो हम ये देखते हैं रिव्यूज जो हैं प्रोडक्ट के वो जेन्युइन हैं या पेड हैं। पॉलिटिकल स्पीचेस हम सुनते हैं, पॉलिटिशियन हमें झांसे में लेने की कोशिश करते हैं, तो हम ये देखते हैं क्या प्रोमिसेस जो हैं वो रियलिस्टिक हैं या फिर बिना हाथ पैर के प्रोमिसेस किए जा रहे हैं। तो ये फायदे हैं क्रिटिकल ऑब्जेक्टिविटी के। क्रिटिकल ऑब्जेक्टिविटी के देखो हर एक फील्ड में फायदे हैं, पर्सनल लाइफ में फायदे हैं, आप, आप रिलेशनशिप, रिलेशनशिप संबंधित फैसले अच्छे से ले सकते हो, प्रोफेशनल लाइफ में फायदे हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आपके पास में आती हैं, इनोवेशन आप लेके आते हो। इसके अलावा सोसाइटी में क्रिटिकल ऑब्जेक्टिविटी के बहुत फायदे हैं, वोटर इन्फॉर्म्ड होकर फैसले लेता है, डिस्क्रिमिनेशन कम हो जाता है, हर एक जगह पे क्रिटिकल ऑब्जेक्टिविटी के फायदे हैं। तो एक क्वेश्चन, एक चीज मैं आपको बताऊं, कैसे क्रिटिकल ऑब्जेक्टिविटी को हम नर्चर कर सकते हैं, कैसे अपने अंदर ला सकते हैं।
देखो कैसे ला सकते हैं, अलग अलग व्यू पॉइंट्स की बुक्स हम पढ़ेंगे, अलग अलग न्यूज़पेपर्स को पढ़ेंगे। अगर देखो एक ही बुक को हम पढ़ेंगे, एक ही न्यूज़पेपर को पढ़ेंगे तो हम बायस्ड होते जाएंगे, अलग व्यू पॉइंट हमारे सामने आएगा ही नहीं। अलग अलग डिबेट्स में पार्टिसिपेट करना और एजम्पशंस को रेगुलरली क्वेश्चन करना, ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिससे हम क्रिटिकल ऑब्जेक्टिविटी को नर्चर कर सकते हैं। अब डिस्कशन की बात करें, इसके बाद आर्टिकल्स देख लीजिए जो आज हमें डिस्कस करने हैं। सबसे पहला आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडिया Sri Lanka Fishery Dispute से संबंधित। फिर देखो एक आर्टिकल हमारा कल का बाकी था इंडियाज स्टांस ऑन Tibet से संबंधित। और सबसे लास्ट में आर्टिकल हम लाइव मिंट का डिस्कस करेंगे। उस आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे कि इंडिया को ना फैक्ट्रीज नहीं चाहिए, इंडिया को Jobs चाहिए। वो भी अच्छा आर्टिकल है इकोनॉमी का। और ये जो बीच में बड़ा सारा आर्टिकल है ये टेररिज्म से संबंधित है। इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस में टेररिज्म कैसे एक इशू है, लेकिन आज इसको डिस्कस करने का मुझे नहीं लगता टाइम बचेगा क्योंकि बाकी आर्टिकल्स काफ़ी डिटेल से डिस्कस करने हैं बैकग्राउंड के साथ में। तो कर सके तो आज करेंगे, अदरवाइज इसको कल लेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हमारी आज के डिस्कशन में फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल इंडिया और श्रीलंका के बीच में Fisheries Dispute से संबंधित है। सिलेबस की बात करें तो देखो आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले हम बेसिक्स एंड बैकग्राउंड की बात करेंगे। ये ऊपर इंडिया है, नीचे श्रीलंका है। देखो सदियों से, कई सदियों से इंडिया और श्रीलंका के जो फिशरमैन हैं वो इस पूरे एरिया में ईजिली मछली पकड़ते आए हैं, फिशिंग करते आए हैं, कोई रोक टोक नहीं। क्योंकि देखो पहले वाले समय में फिशिंग के रिसोर्स में कोई कमी भी नहीं थी, मछलियां थी भी अच्छी खासी, तो इंडिया के मछुआरे श्रीलंका के नजदीक जाते भी तो क्या दिक्कत हो सकती थी। लेकिन देखो अब ध्यान से सुनिएगा, 1974 और 1976 इन सालों में ना इंडिया और श्रीलंका के बीच में ना मैरीटाइम एग्रीमेंट साइन हो गया, यानी मैरीटाइम बाउंड्री डिफाइन हो गई। ये जो लाल रंग की आप बाउंड्री देख रहे हो ना, ये इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री है इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ये लाल रंग की बाउंड्री। और ये कब इमर्ज होके आई? ये 74 और 76 के एग्रीमेंट्स के बाद आई। आप बोलोगे सर दो सालों में एग्रीमेंट्स कैसे हो सकते हैं? जैसे देखो पाल्क स्ट्रेट में एग्रीमेंट हो गया था 1974 में, और फिर उसके बाद गल्फ ऑफ मन्नार और बे ऑफ बंगाल में एग्रीमेंट साइन हो गया था 76 में। तो overall international boundary line emerge होके आ गई 76 के बाद इंडिया और श्रीलंका के बीच में। अब ये जो बाउंड्री लाइन इमर्ज होके आ गई ना, उसके बाद तो इंडिया के जो मछुआरे थे वो ये लाल रंग की बाउंड्री क्रॉस करके श्रीलंका के साइड नहीं जा सकते, और श्रीलंका के मछुआरे ये लाल रंग की बाउंड्री क्रॉस करके इंडिया की साइड नहीं जा सकते। शुरुआत में तो देखो इस कंसेप्ट को ना ज्यादा अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। मतलब इंडिया के फिशरमैन मछुआरे ये boundary line, international maritime boundary line cross करके श्रीलंका की साइड चले भी जाते तो ऐसा नहीं कि श्रीलंका की नेवी उन्हें अरेस्ट कर लेती, उन्हें मारती, नहीं, शुरुआत में ऐसा नहीं था। और मीनवाइल देखो 1983 के बाद से श्रीलंका में सिविल वार स्टार्ट हो गया। 83 से सिविल वार जो स्टार्ट हुआ वो 2009 तक चला। अब 9 तक चला ना, एक चीज आपको बताता हूं, श्रीलंका के नॉर्थ में जो फिशरमैन रहते थे ना, वो इस सिविल वार के कारण ना डिस्प्लेस हो गए। उनको श्रीलंका के अलग-अलग इलाकों में जाना पड़ा, अलग-अलग इलाकों में जाना पड़ा, यानी श्रीलंका के नॉर्थ में फिशरमैन की संख्या कम हो गई और श्रीलंका की नेवी भी बिजी हो गई सिविल वार में। श्रीलंका की नेवी सिविल वार में बिजी हो गई। तो इस वजह से भी इंडिया के जो मछुआरे थे वो इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री लाइन को क्रॉस करके श्रीलंका के साइड आते तो कोई रोकने वाला नहीं था। क्यों रोकने वाला कौन होता? श्रीलंका की नेवी वो सिविल वार में बिजी है, श्रीलंका के मछुआरे विरोध करते कि भाई तुम हमारी साइड क्यों आ रहे हो, वो वैसे ही सिविल वार के कारण डिस्प्लेस हो चुके हैं। तो भी सिविल वार के कारण भी इंडियन मछुआरों को रोकने वाला कोई नहीं था। फिर देखो क्या हुआ, 2009 में ना सिविल वार समाप्त हो गया। सिविल वार समाप्त हो गया। अब श्रीलंका के जो फिशरमैन श्रीलंका के नॉर्थ को छोड़ के चले गए थे वो श्रीलंका के नॉर्थ में वापस आ गए। अब वो मछली पकड़ने के लिए जाते अपने आसपास तो उन वहां पे देखते इंडियन फिशरमैन को, तो वो विरोध करने लगे कि भाई आप अपने साइड में मछली पकड़िए ना, आप हमारे साइड में मछली पकड़ने क्यों आ रहे हो, आप हमारे फिशेस के स्टॉक को खत्म कर रहे हो। तो ये श्रीलंका के फिशरमैन की शिकायत, श्रीलंका के फिशरमैन श्रीलंका की नेवी को बोलते कि भैया भारतीय मछुआरों को यहां से भगाइए आप। और श्रीलंका की जो नेवी थी वो भी फ्री हो गई सिविल वार के बाद में, वो भी अच्छे से अब पेट्रोलिंग वगैरह करने लगी। तो श्रीलंका में सिविल वार के खत्म होने के बाद में यहां पे इंडियन फिशरमैन के श्रीलंका की नेवी के साथ में कंफ्लिक्ट्स की खबरें आनी स्टार्ट हो गई। अब एक दिक्कत यह है, इंडिया के जो मछुआरे हैं ना वो ट्रॉलर्स का इस्तेमाल करते हैं। आप पूछोगे सर ये ट्रॉलर्स क्या होते हैं? ट्रॉलर्स में क्या होता है, जो मछली पकड़ने वाला जाल होता है ना, उसको बिल्कुल समुद्र के बेड से पूरा ड्रैग किया जाता है। मतलब मछली पकड़ने वाले जाल को काफी नीचे से ड्रैग किया जाता है और उसके अंदर ना बाकी चीजें भी आ जाती हैं, जैसे यंग फिशेज आ गई, अभी उनको पकड़ने की जरूरत ही नहीं थी, वो यंग है, उनको कोई नहीं खाएगा, अंडे आ गए मछलियों के, इसके अलावा और बहुत सारे इंडेंजर्ड स्पीसीज आ गई मछलियों की, इसके अलावा दूसरे मरीन एनिमल्स आ गए जिनको कोई नहीं खाएगा। तो मतलब ट्रॉलर्स जिसमें मछली पकड़ने वाले जाल को नीचे से बहुत ज्यादा ड्रैग किया जाता है, उसमें बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें आ जाती हैं और अंडे आ जाते हैं मछलियों के, यंग मछलियां आ जाती हैं, जिससे ना मछलियों का स्टॉक जो है वो खत्म हो जाता है।
अब इंडिया के मछुआरे थोड़े अमीर, वो ट्रालर्स का इस्तेमाल करते हैं। श्रीलंका के मछुआरों की और शिकायत कि भाई आप तो एडवांस इक्विपमेंट्स जैसे ट्रालर्स लेके आ जाते हो और हमारे लिए मछलियां मिलती नहीं है, हम तो ट्रेडिशनल मेथड से मछलियां पकड़ते हैं, आप सारी मछलियों का स्टॉक खत्म कर देते हो। तो इस चक्कर में ना 2009 के बाद फिर श्रीलंका की नेवी ना उन इंडियन फिशरमैन को उन्होंने पकड़ना स्टार्ट कर दिया जो इस इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री को क्रॉस करके आगे आते श्रीलंका की साइड। लेकिन जब श्रीलंका की नेवी इन मछुआरों को पकड़ती ना, तो फिर तमिलनाडु में जो सरकार है वो बोलती भारत सरकार को कि आप श्रीलंका से बात कीजिए, वो हमारे फिशरमैन को पकड़ रहे हैं, उनकी बोट्स को पकड़ रहे हैं, आप उनसे बात कीजिए। तो 2009 के बाद से ही ना ये चीज चलती आ रही है और अभी भी कंटेक्स्ट यही है। श्रीलंका की नेवी ने 25 जून की मॉर्निंग को एक ऑपरेशन कंडक्ट किया इंडियन फिशरमैन को भगाने के लिए जो मैरीटाइम बाउंड्री को क्रॉस करके श्रीलंका की साइड चले गए। और इस ऑपरेशन में ना एक श्रीलंकन नेवी के जवान की मौत हो गई और उन्होंने भारतीय मछुआरे भी घायल हुए, बहुत, बहुत सारे भारतीय मछुआरों को पकड़ लिया, उनकी बोट भी इंपाउंड कर ली। तो अब तमिलनाडु की सरकार बोल रही है भारत सरकार से हमेशा की तरह का आप इनसे बात कीजिए, हमारे मछुआरे छुड़वाइए और बोट छुड़वाइए। तो इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, उन्होंने भी बोला कि हाँ बहुत सारे मछुआरे श्रीलंका की 34 मछुआरे श्रीलंका की जुडिशियल कस्टडी में हैं और तो उनको हम छुड़वाने के लिए बात कर रहे हैं। लेकिन देखो इशू को ना थोड़ा और डिटेल से हम डिस्कस करते हैं। होता क्या है, क्योंकि देखो इस एरिया में ना इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो एरिया है ना, यहां पे ना हर साल 60-61 डेज के लिए ना फिशिंग पे बैन लगा दिया जाता है कि कोई भी मछुआरा यहां पे जाके मछली नहीं पकड़ सकता। क्यों नहीं पकड़ सकता? क्योंकि देखो साल भर मछली पकड़ने की एक्टिविटी चलती है, जिस वजह से यहां पे मछलियों का जो स्टॉक है वो खत्म हो जाता है। तो कुछ दिनों के लिए ना सरकार बैन लगा देती है कि कोई नहीं पकड़ेगा मछली, मछलियों की ब्रीडिंग अच्छे से होने दो, यंग मछलियों को आप जवान होने दो, मतलब जो स्टॉक खत्म हो गया उसे एक बार रिकवर करने दो। तो हर साल 60 डेज के लिए ये बैन होता है, इस साल भी था। बट देखो जैसे ही ये बैन खत्म होता है ना, सारे मछुआरे अगले दिन मछली पकड़ने के लिए दौड़ जाते हैं, एकदम से भीड़ लग गई क्योंकि 2 महीने तक किसी ने पकड़ी नहीं। तो 61वें दिन 62वें दिन सारे के सारे मछुआरे बिना किसी छुट्टी के भाग के आते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में ना कंफ्लिक्ट की संभावनाएं और ज्यादा बढ़ जाती हैं, क्योंकि 2 महीने के लिए बैन रहा और बैन के बाद एकदम से मछुआरों की तादाद बढ़ गई, तो फिर यहां पे इस सिचुएशन में कंफ्लिक्ट की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। और यही हुआ, 60 दिन का बैन था और बैन हटने के बाद एकदम से ज्यादा मछुआरे आ गए।
इसके बाद राइटर देखो ये बोलते हैं, अभी ना तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने ये कहा है, जॉइंट वर्किंग ग्रुप की मीटिंग जो दो साल पहले हुई थी उस मीटिंग को फिर से रिवाइव किया जाए फिशरमैन इशू को रिजोल्व करने के लिए। अभी तक देखो बहुत सारे सॉल्यूशंस सोचे तो गए हैं, कुछ कुछ इंप्लीमेंट करने की कोशिश भी की गए हैं, लेकिन वो सफल साबित नहीं हुए हैं। सॉल्यूशंस जैसे मैं आपको बताता हूं, यहां पे एक सेकंड आप रुकिए। जैसे देखो डीप सी फिशिंग है, मतलब डीप सी में जाके फिशिंग करना। अब इसके लिए आपको स्पेशल वेसल्स चाहिए, स्पेशल बोट्स चाहिए, लेकिन फिशरमैन के पास में इतना पैसा नहीं कि वो डीप सी फिशिंग के लिए वेसल्स परचेज कर सकें। सरकार कहती है हम सब्सिडी देंगे, बट अभी तक देखो बहुत कम वेसल्स के लिए सरकार ने सब्सिडी दी है, ज़्यादा वेसल्स के लिए सरकार सब्सिडी नहीं दे पाई है। तो डीप सी फिशिंग वाला जो आइडिया है अभी उतना अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। नेक्स्ट है मैरीन केज फार्मिंग। इसमें क्या होता है कि सी में ना एक पर्टिकुलर एरिया को इंक्लोज करके वहीं पे फार्मिंग की जाए मछलियों की, लेकिन ये भी ज़्यादा अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हुआ उसका है। Sea weed cultivation, sea weed को कल्टीवेट करना आइडिया अच्छा है लेकिन इंप्लीमेंटेशन नहीं है। सी रेंचिंग, सी रेंचिंग में क्या होता है, किसी पर्टिकुलर एरिया में यंग फिशेस को समुद्र में इंट्रोड्यूस करके मछलियों के स्टॉक को फिर से रिफिल करने की कोशिश की जाती है। इस कंसेप्ट को बोलते हैं सी रेंचिंग। यह भी अभी तक अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। कुल मिला के देखो राइटर बोलते हैं पिछले कुछ सालों में जो भी आइडिया सोचे गए हैं ना कि इंडिया की साइड भी मछलियों का स्टॉक अच्छा खासा मिले और भारतीय मछुआरों को वहां पे ना जाना पड़े श्रीलंका की साइड में, तो वो आइडियाज कहीं ना कहीं अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हुए हैं। इस वजह से ये जो इशू है भारतीय मछुआरों के बीच में और श्रीलंकन नेवी के बीच में, ये इशू बार बार इमर्ज होके आता रहता है। तो इस इशू को अगर रिजोल्व करना है ना, सबसे पहले देखो सरकार की तरफ से विल पावर चाहिए। श्रीलंका की नेवी पकड़ती है सिर्फ तभी ये इशू सुर्खियों में आता है, तभी बड़ी बड़ी बातें बोली जाती हैं, बाद में सब भूल जाते हैं। ये नहीं चलेगा। अगर आपको सदा के लिए रिजोल्व करना है तो सभी स्टेक होल्डर्स को बिठा के आप इसका सॉल्यूशन दो, और ये तभी पॉसिबल होगा जब देखो दो कंट्रीज के ऑफिशियल्स, फिशिंग कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेटिव्स, तमिलनाडु के ऑफिशियल्स, इसके अलावा वहां पे श्रीलंका में जो नॉर्दर्न प्रोविंस है वहां के रिप्रेजेंटेटिव्स, सब एक साथ बैठेंगे और डिस्प्यूट का सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया की Tibet Policy से संबंधित है। अपना सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। इससे पहले कि देखो ये आर्टिकल हम डिस्कस करें, एक ब्रीफ बैकग्राउंड मैं आपको बता देता हूं।
इंडिया का Tibet इशू के ऊपर में क्या स्टैंड है, आप थोड़ा सा पास्ट में जाइए। 1914 में ना उस समय ब्रिटिशर्स हमारे देश के ऊपर राज कर रहे थे, तो उस समय शिमला में एक कन्वेंशन हुई थी और मैकमोहन लाइन इस्टेब्लिश हुई ब्रिटिश इंडिया और चाइना के बीच में। हालांकि चाइना ने मैकमोहन लाइन को उस समय नहीं माना था। आप पूछोगे सर ये बताओ तो 1914 में Tibet का क्या हुआ, क्या Tibet को चाइना का हिस्सा माना गया? देखो थोड़ा सा ना कॉम्प्लेक्स सिचुएशन रही 1914 में। जो आउटर Tibet था ना, आउटर Tibet को ऑटोनॉमी दी गई चाइना की सोवरेनिटी में, मतलब नाम चाइना का रहेगा लेकिन Tibet अपने आप से गवर्न करेगा। लेकिन जो इनर, इनर Tibet था ना, इनर Tibet में चाइना का एडमिनिस्ट्रेटिव रूल चलेगा, बट जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस है ना वो Tibet के पास में रहेंगे। ऐसा कुछ डिसाइड हुआ था। हालांकि इसे माना ही नहीं चाइना ने। बाद में Tibet और ब्रिटिश इंडिया ने अपनी अलग से एक ट्रीटी वगैरह साइन कर ली थी। उस समय देखो Tibet ना एक बफर जोन हुआ करता था ब्रिटिश इंडिया और चाइना के बीच में। बफर जोन मतलब कुशन की तरह था, डायरेक्ट फाइट होने की संभावना नहीं थी ब्रिटिश इंडिया और चाइना के बीच में, क्योंकि बीच में आता था Tibet. लेकिन देखो देश आजाद हुआ, चाइना में भी कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन आ गया। 1950 में ना पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना ने Tibet पर कब्जा कर लिया। इंडिया कुछ नहीं बोला। बल्कि देखो 1954 में जब पंसिल एग्रीमेंट साइन हुआ इंडिया और चाइना के बीच में, इंडिया ने Tibet के ऊपर चाइना की जो सोवरेनिटी है उसे स्वीकार कर लिया। बाद में देखो Tibet में इंसर्जेंसी फैल गई, वायलेंस हुआ, लोगों ने चाइना के रूल का विरोध कर दिया। तो 1959 में दलाई लामा और उनके फॉलोअर्स भागकर इंडिया में आ गए। इंडिया ने उस समय भी कुछ बोला नहीं, लेकिन दलाई लामा और उनके फॉलोअर्स को शरण देना, शेल्टर देना, ये अपने आप में बहुत कुछ बोल रहा था। Action speak louder than the words. ये एक बड़ा रीजन है जिसकी वजह से उन्नीस सौ बासठ में इंडिया और चाइना के बीच में युद्ध भी हो गया। बाद में देखो 1988 में उस समय के प्रधानमंत्री राजीव गांधी वो चाइना की यात्रा पर गए थे और उन्होंने ये माना Tibet जो है वो चाइना का एक ऑटोनोमस रीजन है। फिर देखो 2003 में उस समय के प्रधानमंत्री वाजपेयी भी चाइना की यात्रा पर गए। उस समय जो जॉइंट डिक्लेरेशन साइन हुई थी उसमें भी Tibet को चाइना का पार्ट बताया गया। लेकिन देखो पिछले कुछ सालों से, खास करके 2010 के बाद से ही ना एक डिबेट चल रही है। डिबेट ये है कि Tibet के इशू पे इंडिया को अब अपनी जो पॉलिसी है ना वो चेंज करनी चाहिए। एक तरफ देखो चाइना इंडिया के अरुणाचल प्रदेश और दूसरी जगहों पर जो प्लेसेस हैं उनके नाम चेंज कर देता है। जम्मू एंड कश्मीर अरुणाचल प्रदेश के लोगों को स्टेपल्ड वीजा देता है, स्टेपल करके।
ये दिखाने के लिए कि ये जो पार्ट है वो इंडिया का इंटीग्रल पार्ट नहीं है। जब चाइना देखो ये सब हरकतें कर रहा है तो फिर हम क्यों तिब्बत को चाइना का पार्ट बताएं? हमें भी अपनी Tibet Policy चेंज करनी चाहिए। ऐसी डिबेट काफी समय से चल रही है। ये मैंने आपको ब्रीफ में बैकग्राउंड बता दिया। अब मैं आपको बताता हूं हुआ क्या है। देखो यूएस का ना एक डेलीगेशन जिसमें यूएस के लॉ मेकर्स थे, जैसे हमारे देश में सांसद है ना, तो वहां भी जो उनके सांसद है, लॉ मेकर्स हैं, वो इंडिया के धर्मशाला की यात्रा पर आए। अब धर्मशाला में क्या है, तिब्बत की गवर्नमेंट इन एक्साइल है, इनको यहां पे इनवाइट किया गया था सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। ये जो बॉडी है ना सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन, ये देखो चाइना वाला तिब्बत है ना, उसके बाहर जितने भी तिब्बतियंस है ना उनके अफेयर्स को मैनेज करती है ये बॉडी। तो इन्होंने बोला चाइना यूएस के लॉ मेकर्स को आ, आप यहाँ पे आइए हमसे मिलने के लिए। तो यूएस के जो लॉ मेकर्स हैं ना वो यहाँ पे आए, लेकिन टाइमिंग इंपॉर्टेंट है। टाइमिंग इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हाल ही में यूएसए के दोनों हाउसेज में एक एक्ट पास हुआ promoting a resolution to the Tibet China dispute act. ये एक्ट पास हो गया। अभी यूएस के प्रेसिडेंट ने इस एक्ट पे साइन नहीं किए हैं। ये जो एक्ट है ना, ये तिब्बत की ऑटोनॉमी की बात करता है और आवाज उठाता है कि चाइना तिब्बतियंस को तंग ना करे, उनके ऊपर अत्याचार ना करे, तिब्बतियंस के लिए राइट की बात करता है ये एक्ट। तो कुल मिला के ये जो एक्ट है चाइना को चिढ़ाने वाला है, चाइना को चैलेंज करने वाला है। तो इस एक्ट के पास होने के तुरंत बाद वो लॉ मेकर्स जिन्होंने ये बिल बनाया था वो बल्कि भारत की यात्रा पर आए और यहां पर धर्मशाला में आके इन लॉ मेकर्स ने बहुत सारी बातें बोली, जैसे 2010 के बाद से ही तिब्बत के दलाई लामा के रिप्रेजेंटेटिव्स और चाइना की सरकार के बीच जो बातचीत बंद हो गई है उस बातचीत को फिर से रीस्टार्ट किया जाए। कुल मिला के देखो इन लॉ मेकर्स ने ना कंप्लीटली ये बोला हम तिब्बत के लिए आज़ादी चाहते हैं और तिब्बत के लोगों के साथ हैं। नैन्सी पेलोसी जो वहां की स्पीकर थी ना, वो भी इस डेलीगेशन में आई। उन्होंने ये बोला दलाई लामा की लीगेसी जो है वो तो देखो सदा रहेगी, लेकिन चाइना के जो राष्ट्रपति हैं उनको कोई याद नहीं रखेगा। कुल मिला के देखो ऐसी ऐसी बातें बोली जो डायरेक्टली तिब्बत के पक्ष में थी। और एक बहुत बड़ी रैली भी, पब्लिक रैली भी ऑर्गेनाइज हुई जब यूएसए का डेलीगेशन यहां पे आया। ये जो विजिट थी ऐसा नहीं देखो अचानक से हो गई, भारत सरकार ने सोच समझ के इस विजिट को अलाउ किया था।
क्योंकि यूएसए से जो डेलीगेशन आया, जो धर्मशाला में गया, उस डेलीगेशन से हमारे विदेश मंत्री ने भी बात की, उस डेलीगेशन से प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी बात की। ऐसा लगा जैसे इंडिया जो है वो चाइना को एक मैसेज भेजना चाहता था यूएस के इस डेलीगेशन को होस्ट करके कि देखो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर सिचुएशन खराब है, अगर आप ऐसी हरकतें जारी रखोगे तो फिर तिब्बत के इशू पे हम जो हमारा स्टैंड है वो चेंज कर लेंगे। लेकिन देखो सुहासिनी हैदर जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा है ना, वो इंडिया के इस स्टेप से खुश नहीं है। उन्होंने कहा है देखो अभी तक ना इंडिया ने अपनी तिब्बत की पॉलिसी को ना सोच समझ के बनाया है, बहुत ज़्यादा सोच समझ के। जैसे 1959 में दलाई लामा को इंडिया ने आने दिया, लेकिन बावजूद इसके कुछ बोला नहीं। तो अभी तक इंडिया की जो तिब्बत की पॉलिसी है ना, बहुत रैशनली कैलिब्रेटेड पॉलिसी है। बट अब ऐसा लगता है कि इंडिया ने ना अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिसी जो है तिब्बत के लिए वो छोड़ दी है, बल्कि यूएस की पॉलिसी का इंडिया समर्थन कर रहा है। तो ये चीज देखो गलत है। अगर पिछले कुछ सालों में स्पेसिफिकली अगर आप इंडिया की Tibet Policy देखोगे ना, 2010 के बाद से ही, जब से चाइना ने इंडिया की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की रिस्पेक्ट करना छोड़ दिया है और अरुणाचल प्रदेश में कुछ जगहों के नाम बदल दिए, स्टेपल्ड वीजा इशू किया जम्मू एंड कश्मीर के रेजिडेंट्स को, तो इंडिया ने भी ना वन चाइना पॉलिसी को आर्टिकुलेट करना छोड़ दिया। जहां देखो इंडिया दलाई लामा को एक रिस्पेक्टेड लीडर मानता है, जबकि चाइना कहता है वो सेपरेटिस्ट हैं। जो धर्मशाला में तिब्बत की गवर्नमेंट इन एक्साइल काम करती है ना, उसे इंडिया ऑफिशियली रिकॉग्नाइज नहीं करता। इंडिया मानता है कि हाँ ये सिर्फ एक ऑर्गेनाइजेशन है जो तिब्बत से बाहर तिब्बतियंस के अफेयर को मैनेज करती है, government in exile India recognise नहीं करता। इसके अलावा 2014 में जब प्रधानमंत्री मोदी ने शपथ ली थी ना, तो उस समय तिब्बतियन सिक्योंग यानी जो तिब्बत के इलेक्टेड लीडर हैं वो स्वीरिंग इन सेरेमनी में आए, लेकिन 19 में और अभी इस महीने 2024 में तिब्बतियन इलेक्टेड लीडर यानी सिक्योंग को इनवाइट नहीं किया गया। और 2018 में गवर्नमेंट ने ना एक सर्कुलर जारी किया और इंडिया के ऑफिशियल्स को ये वार्निंग दी कि आप ना तिब्बत के इश्यू पर कुछ ना बोलें। और दलाई लामा को इंडिया में आए 60 साल पूरे हो चुके हैं ना, इस इवेंट को सेलिब्रेट ना करें। मतलब Tibet Policy को लेकर ना इंडिया काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है। हाल फिलहाल में इंडिया की सेंसिटिविटी कुछ दूसरे इश्यूज पे भी देखने को मिली, जैसे यूएस के एम्बेसडर जब पाक अधिकृत कश्मीर की यात्रा पर गए तो इंडिया ने विरोध किया। इसके अलावा यूएस, यूके, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में खालिस्तानी इवेंट्स हुई, इंडिया ने विरोध किया। इंडिया ने इन देशों को बोला कि भाई आपके यहाँ पे खालिस्तानी सेपरेटिस्ट इवेंट्स हो रही हैं, आप कुछ नहीं कर रहे हो। तो राइटर का ये कहना है अगर देखो इंडिया को ना Tibet के इशू पे अपना स्टैंड चेंज करना ही है ना, तो इंडिया ना खुद से अपना स्टैंड चेंज करे, लेकिन यूएसए के सामने घुटने ना टेके, यूएसए के स्टैंड का सीधा सीधा समर्थन ना करे, यूं ना करे कि हाँ जो यूएस का स्टैंड है वही हमारा स्टैंड है, ऐसा इंडिया ना करे। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, अभी ना यूएस का डेलीगेशन आया, धर्मशाला में गया जहां पे दलाई लामा और उनके फॉलोअर्स रहते हैं, तो वहां पे एक पब्लिक रैली ऑर्गेनाइज हुई। पब्लिक रैली में ना ज़्यादातर जो फ्लैग्स वेव किए गए ना वो यूएसए के फ्लैग्स थे, इंडिया के फ्लैग्स बहुत कम थे। क्योंकि ना वहां पे धर्मशाला में अब तिब्बतियंस को यूं लग रहा है कि उनका मेन जो सपोर्टर है वो यूएसए है, इंडिया नहीं है। जबकि देखो दलाई लामा और उनके फॉलोअर्स को शरण तो इंडिया ने दी थी, उस समय इंडिया ने सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया था। आज भी Tibet में बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जो अपने बच्चों को धर्मशाला में भेज देते हैं और ट्रैकिंग करके बच्चे धर्मशाला में आ जाते हैं, क्योंकि वहां पे जो करिकुलम है बिल्कुल मेनलैंड चाइना की तरह बनता जा रहा है और डर लगता है वहां पे Tibet के लोगों को कि पूरा हमारे बच्चों का माइंड वॉश किया जा रहा है। तो इंडिया पहले Tibet के इशू पे बढ़िया आवाज रखता था, वेटेज रखता था, बट अब यूएस का डेलीगेशन इंडिया में आ रहा है, यूएस अपनी Tibet Policy को इंडिया में आके शेप कर रहा है, इंडिया बस चुपचाप देख रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो देखो यही रहा है पूरे साउथ एशिया में, आप मालदीव देख लीजिए, श्रीलंका देख लीजिए, हर जगह इंडिया का जो इन्फ्लुएंस है वो कम होता जा रहा है। तो Tibet के इशू पे इंडिया को अपना इन्फ्लुएंस कम नहीं होने देना है और ये सिग्नल नहीं जाना चाहिए कि जो यूएस की पॉलिसी है Tibet के इशू पे वही इंडिया की पॉलिसी है। इंडिया की पॉलिसी भैया इंडिपेंडेंट है। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे Developing Nations को ना Jobs चाहिए ना कि फैक्ट्रीज। आप ना सिलेबस में GS Paper-3 के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो ट्रेडिशनली ये जो देश है ना, for example China, South Korea, पिछले कुछ सालों में ये देश डेवलप हुए हैं मैन्युफैक्चरिंग पे फोकस करके। चाइना तो चाइना ने देखो मैन्युफैक्चरिंग पे इतना ज़्यादा फोकस किया कि एक्सपोर्ट करने वाला सबसे बड़ा देश बन गया चाइना और ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग का हब बन गया चाइना। इससे चाइना में पर कैपिटा इनकम काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई और चाइना आज के समय में वर्ल्ड की दूसरे नंबर पर सबसे बड़ी इकोनॉमी है। बट देखो क्या इंडिया को भी यही रास्ता अपनाना चाहिए? राइटर बोलते हैं देखो अब जो है ना वो समय चेंज हो चुका है। आज के समय में जो मॉडर्न मैन्युफैक्चरिंग है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा स्किल बेस्ड हो गई है। जैसे आपने देखा होगा आज के समय में मैन्युफैक्चरिंग में थ्री डी प्रिंटिंग, रोबोटिक्स, इसके अलावा ऑटोमेशन, नई नई टेक्नोलॉजीज का आज के समय में इस्तेमाल हो रहा है मैन्युफैक्चरिंग में। इस वजह से मैन्युफैक्चरिंग आज के समय में पहले जैसी नहीं रह गई है। पहले क्या होता था मैन्युफैक्चरिंग में ना, वो वर्कर्स जिनके पास में ज़्यादा स्किल नहीं है, लो स्किल वर्कर्स, उनको एडजस्ट किया जा सकता था। बट आज के समय में ऐसे लो स्किल्ड वर्कर्स को ना मैन्युफैक्चरिंग में एडजस्ट नहीं किया जा सकता, एब्जॉर्ब नहीं किया जा सकता। मैन्युफैक्चरिंग में भी काम करने के लिए आपके पास में ना ज़्यादा स्किल की आवश्यकता है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। अब जैसे देखो एप्पल का मोबाइल फ़ोन है, आपको पता है एप्पल का मोबाइल फ़ोन बनता है ग्लोबल सप्लाई चेन्स के थ्रू, मतलब चिप कहीं किसी दूसरे देश में मैन्युफैक्चर हो रही है, डिस्प्ले किसी दूसरे देश में मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, बैटरी किसी तीसरे देश में बन रही है और असेंबलिंग हो रही है चौथे देश में। और असेंबली तो देखो इंडिया में भी होती है एप्पल के मोबाइल फ़ोन की, बट देखो एक चीज़ शायद आपने भी सुना होगा, एप्पल के फ़ोन की असेंबली होती है ना इंडिया में, हमने एक पहला आर्टिकल भी डिस्कस किया था, वहाँ पे ना उस प्लांट में बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होती है, हाई स्किल चाहिए और इम्प्यूरिटी नहीं आनी चाहिए असेंबली में बिल्कुल भी। अगर इम्प्यूरिटी ज़्यादा आ जाएगी तो फ़ोन की जो रिजेक्शन रेट है वो इंक्रीज हो जाएगी। और इवन चिप भी जो मैन्युफैक्चर होती है ना उसके लिए भी स्किल चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी को भी रिप्लेस कर दिया, मार्केट में कोई भी ऐसे ही घूम रहा है जिसके पास स्किल नहीं, उसको भेज दिया कि चलो भाई जाओ चिप मैन्युफैक्चर करो, ऐसा नहीं है। तो कहने का मतलब है आने वाले समय में ऐसा हो गया है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में भी काम करने के लिए ना आपके पास में अच्छी खासी स्किल चाहिए। बिना स्किल वाले लोग एब्जॉर्ब नहीं हो सकेंगे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, क्योंकि आज के समय में नई नई टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल हो रहा है मैन्युफैक्चरिंग में, जैसे थ्री डी प्रिंटिंग है, ऑटोमेशन है और इसके अलावा रोबोटिक्स है। अब देखो चाहिए ये कि डेवलपिंग कंट्रीज भी ना, इंडिया जैसे देश भी ना मैन्युफैक्चरिंग में ये सारी टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करें। अगर ये सारी टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल हमारे देश की फर्म्स नहीं करेंगी ना, तो फिर हमारे देश की फर्म्स ना पिछड़ती जाएंगी, बिल्कुल पिछड़ती जाएंगी। इसके बाद राइटर ना एक क्रिटिसिज्म को भी एड्रेस करते हैं। राइटर कहते हैं जिस वे में, जिस तरीके से अभी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर एक्सपेंड हो रहा है ना डेवलपिंग कंट्रीज में, तो ना ये एक प्रकार से ना इनक्लेव सेक्टर बन के रह गया है। आपको ये पॉइंट समझ में नहीं आया होगा, मैं आपको एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूँ। जैसे देखो बांग्लादेश है, बांग्लादेश में ना जो टेक्सटाइल सेक्टर है ना काफ़ी बढ़िया है। बांग्लादेश से जो एक्सपोर्ट होता है ना उसमें 80% कंट्रीब्यूट किया जाता है बांग्लादेश के टेक्सटाइल सेक्टर के द्वारा।
लेकिन देखो अब दिक्कत यह है, बांग्लादेश में टेक्सटाइल सेक्टर ना एक इनक्लेव बन के रह गया है। वो इसलिए क्योंकि टेक्सटाइल सेक्टर का जो इम्पैक्ट है ना बांग्लादेश के दूसरे सेक्टर्स पर नहीं देखने को पड़ मिल रहा है कि हाँ टेक्सटाइल सेक्टर में टेक्नोलॉजी अच्छी आई तो वो दूसरे सेक्टर्स में भी देखने को मिले, नहीं, बल्कि टेक, टेक्सटाइल सेक्टर में भी जो टेक्नोलॉजी है ना अब पुरानी होती जा रही है, कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है दूसरे देशों से, और इस वजह से जो बांग्लादेश की टेक्सटाइल फर्म्स हैं वो अपने आप को अपडेट नहीं कर पा रही हैं। तो कहने का मतलब ये है कहीं कहीं डेवलपिंग कंट्रीज़ में अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर अच्छे से काम भी कर रहा है ना तो वो इनक्लेव बन के रह गए हैं, उसका फायदा ओवरऑल इकोनॉमी को नहीं देखने को मिल रहा है। इसलिए राइटर बोलते हैं आने वाली जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है ना वो देखो सर्विस सेक्टर से आएगी, और सर्विस सेक्टर में भी जो युवा काम करते हैं ना उनकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने की आवश्यकता है, उनको और ज़्यादा स्किल देके उनको प्रोडक्टिव बनाने की आवश्यकता है। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स राइटर देते हैं, रिटेल सेक्टर है। अब आपको पता है गांव-गांव में किराना की दुकानें हैं। किराना की दुकानें आपको पता है इनएफिशिएंट वे में चलती हैं। आप अपने गांव में किराना की दुकान पे जाओगे, ग्रोसरी स्टोर पे, आप दुकान वाले भैया को बोलोगे मुझे ये चाहिए, तो वहाँ पे जो भी स्टाफ है वो दुकान में घूम घूम के सामान आपकी पर्ची से देखेंगे और ला के काउंटर पे रख देंगे। तो ये क्या है, ये इनएफिशिएंट तरीका है। तो यहाँ पे प्रोडक्टिविटी इन्हेंस की जा सकती है। जैसे केयर सेक्टर है, आप सैलून में गए बाल कटवाने के लिए, सीधा आपने बाल कटवाए, पैसे दे दिए। लेकिन आपको भी पता है आज के समय में जो प्रोफेशनल और मॉडर्न सैलून्स हैं उसमें कस्टमर फीडबैक और जो पे क्लाइंट्स हैं, कस्टमर्स हैं, उनकी सुविधाओं के लिए बहुत कुछ होता है। बाद में उनका नंबर ले लिया जाता है और ऑनलाइन वो अपनी अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं ताकि उनका टाइम सेव हो सके। तो ये मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि केयर सेक्टर में भी प्रोडक्टिव बनाया जा सकता है लोगों को जो अभी केयर सेक्टर में काम कर रहे हैं। उसी प्रकार से पब्लिक सर्विसेज में, सरकारी जॉब्स में जो काम करते हैं उनको भी एफिशिएंट बनाया जा सकता है। तो मेनली ना चार स्ट्रेटजीज राइटर देते हैं। राइटर कहते हैं सबसे पहले जो बड़ी बड़ी फर्म्स हैं ना, जैसे रिलायंस है, उनको इंसेंटिवाइज किया जाए कि आप ना अपनी सप्लाई चेन्स को एक्सपेंड करो। पहले आप शहरों में थे, अब आप गांव-गांव में जाओ। ये बड़ी बड़ी फर्म्स, फॉर एग्जांपल रिलायंस है, गांव-गांव में जाएगी तो वहां पे रोजगार के अवसर पैदा होंगे। देखो आप, आपका एक क्वेश्चन आएगा कि सर रिलायंस गांव-गांव में जाएगी तो फिर तो लोकल जो किराना के स्टोर है वो बंद हो जाएगा। तो राइटर कहते हैं कि देखो या तो वो प्रोडक्टिव हो जाएंगे लोकल किराना के स्टोर, या फिर उनको एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा रिलायंस के द्वारा। रिलायंस का तो मैंने आपको वैसे ही एग्जाम्पल दे दिया। राइटर इस आर्टिकल में बड़ी फर्म्स की बात करते हैं जो प्रोडक्टिव हैं।
अब जैसे देखो एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूं, उबर ओला के जो ड्राइवर हैं वो बढ़िया टेक्नोलॉजी से लैस हैं। अब कोई एक ऐसा ड्राइवर जो उबर ओला में अपनी गाड़ी नहीं चलाता, इंडिपेंडेंट चलाता है, तो उसको फिर सरकार ना प्रोडक्टिव बनाए डिजिटल टूल्स प्रोवाइड करके, ताकि वो भी ओला उबर का मुकाबला कर सके। फिर दूसरी स्ट्रेटजी राइटर बताते हैं, ये स्ट्रेटजी फोकस करती है छोटी एंटरप्राइजेस पे। जो छोटी छोटी फर्म्स है ना, जो बहुत सारे लोगों को रोजगार प्रोवाइड करती हैं, इन छोटी छोटी फर्म्स को ना मैनेजमेंट की ट्रेनिंग दी जाए, loan, grant, customized worker skills, specific infrastructure, technology assistance, ये सब इनको प्रोवाइड की जाए। और ये जो छोटी छोटी फर्म्स है ना, ये देखो बहुत डाइवर्स टाइप की है, बहुत ही अलग अलग टाइप की है। कोई बहुत छोटी है, माइक्रो है, कोई कोई मैक्रो है, कोई स्मॉल है। तो डिफ्रेंशिएटेड अप्रोच अपनाने की आवश्यकता है सरकार को इन छोटी छोटी फर्म्स की हेल्प करने के लिए। फिर तीसरी स्ट्रेटेजी है, जिसका एग्जाम्पल मैंने पहले भी आपको दिया कि ऐसे वर्कर्स जो अभी देखो लो स्किल हैं, उनको ना आप डिजिटल टूल्स प्रोवाइड कर दो ताकि ना वो हाई स्किल वर्कर का मुकाबला कर सकें। समझ गए? जो लो स्किल वर्कर है ना, उनको ऐसे डिजिटल टूल्स आप प्रोवाइड कर दो जिनकी सहायता से वो हाई स्किल वर्कर्स का मुकाबला कर सकें। इसमें वही एग्जाम्पल फिर से एप्लीकेबल हो जाएगा। जो इंडिपेंडेंट ड्राइवर है उसको आप बढ़िया बढ़िया डिजिटल सपोर्ट प्रोवाइड कर दो ताकि वो उबर ओला वाले ड्राइवर का मुकाबला कर सकें। फिर फोर्थ स्ट्रेटजी है, जो लेस एजुकेटेड वर्कर्स है ना, जो लेस एजुकेटेड वर्कर्स हैं उनको आप वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोवाइड करो विद रैप अराउंड सर्विसेज। आप बोलोगे सर वोकेशनल ट्रेनिंग के बारे में तो बहुत सुना है, vocational training with wrap around services क्या है? देखो एक तो अप्रोच ये है, आप ना महेश को सीधा ट्रेनिंग दो और बाद में भूल जाओ, बाद में आपकी जिम्मेदारी नहीं है महेश की जॉब लगी है या नहीं लगी है, और ज़्यादा से ज़्यादा आप महेश की हेल्प कर दो वोकेशनल ट्रेनिंग देने के बाद उसकी जॉब लगवाने में। लेकिन अगर देखो महेश की जॉब लग गई किसी कंपनी में, फॉर एग्जांपल एबीसी में, और महेश ने काम करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन काम करना स्टार्ट किया और तीन महीने तक जिसने वोकेशनल ट्रेनिंग दी है वो महेश की मदद कर रहा है ताकि महेश नई कंपनी में एडजस्ट कर सके, और जिस चीज़ की आवश्यकता है महेश को अपनी नई ज्वाइन की हुई कंपनी में, वो सारी चीज़ें जिस कंपनी ने वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोवाइड की थी ना, वो तीन महीने तक महेश की लगातार मदद करता रहे एम्प्लॉयमेंट में भी, ताकि उसे एम्प्लॉयमेंट करने में दिक्कत ना आए। और ये वोकेशनल कोर्स देने वाली जो कंपनी है ना, वो आवश्यकता समझे जिस कंपनी में महेश ने जॉब ज्वाइन की है कि उस कंपनी की क्या रिक्वायरमेंट है, और महेश की लगातार मदद करती रहे लगातार जॉब ज्वाइन करने के तीन महीने बाद तक। ये है रैप अराउंड सर्विसेज कि सिर्फ वोकेशनल ट्रेनिंग देके छोड़ेंगे नहीं, इवन जॉब लगने के बाद भी शुरुआत के तीन महीने में आपकी मदद करते रहेंगे। तो इस स्ट्रेटजी पे भी सरकार को फोकस करने की आवश्यकता है। तो ये आर्टिकल देखो थोड़ा अच्छा आर्टिकल था, मतलब नई चीज़ें जानने को मिली और एग्जाम में भी हम बढ़िया से यूज़ कर सकते हैं इन पॉइंट्स को। मैंने तो आपको समझाया इसलिए 10 मिनट लग गए, अदरवाइज पॉइंट आप जल्दी जल्दी यूज़ कर सकते हो। लास्ट में आप क्वेश्चंस देख लीजिए, लास्ट में क्वेश्चंस देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। दो क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। एक तो देखो पाक बे फिशिंग डिस्प्यूट से संबंधित, और फिर दूसरा क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है इंडिया का स्टांस Tibet इशू के ऊपर। दोनों क्वेश्चंस का आंसर आप दीजिए 250 वर्ड्स में। PW onlyias dot com पे जाके आप दोनों क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हो। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़िए। Thank you, thank you very much for discussion.